नमस्कार, मैं हूं Anju Pankaj, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। कहते हैं ना, कई बार जरूरत से ज्यादा शाणापन भी भारी पड़ जाता है, लेने के देने पड़ जाते हैं इस चक्कर में। और arvindkejriwal के साथ भी इस वक्त यही होने जा रहा है। arvindkejriwal ED की कस्टडी में है। 28 मार्च तक राउज एवेन्यू कोर्ट ने उन्हें ED की कस्टडी में भेजा है। शराब घोटाले का मास्टरमाइंड ED उन्हें बता रही है। ED की कस्टडी में लगातार उनसे सवाल जवाब हो रहे हैं, उनसे पूछताछ हो रही है। ED के सवालों के सही सही जवाब arvindkejriwal नहीं दे रहे हैं। पुराना फोन उनसे गुम हो चुका है, उसके बारे में नहीं बता रहे हैं। दो दो फोन जो उनके इस वक्त ED की कस्टडी में है, उनके पासवर्ड ED को नहीं बता रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ उनके चेले चपाटे, उनके मंत्री जो बाहर बैठे हुए हैं, वो arvindkejriwal को दिल्ली की जनता का सबसे बड़ा पैरोकार बताने में लगे हुए हैं। ये साबित करने में लगे हुए हैं कि arvindkejriwal ED की कस्टडी में रहकर भी सिर्फ और सिर्फ दिल्ली की जनता की चिंता में डूबे हुए हैं। आप देखिए, पहले एक चिट्ठी आई arvindkejriwal की पत्नी ने, जिसे बिल्कुल arvindkejriwal के स्टाइल में पढ़ा, जैसे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तथाकथित, बिल्कुल उसी अंदाज में उस चिट्ठी को पढ़ा। ये मैसेज देने की कोशिश की कि arvindkejriwal जल्द लौटेंगे, वो दिल्ली की जनता के भाई और बेटे हैं, उनके बारे में दुआएं मांगी जाएं, प्रार्थना की जाए ताकि वो जल्द बाहर आए, वगैरह वगैरह। और दूसरे दिन Atishi Marlena एक चिट्ठी लेकर आ गई, जिसे उन्होंने बताया कि ये आदेश है, arvindkejriwal ने जारी किया है ED की कस्टडी से। बाकायदा उन्होंने वो चिट्ठी दिखाई और उनका दावा था कि ये आदेश ED की हिरासत में रहते हुए arvindkejriwal ने उन्हें भेजा है, जिसमें ये कहा गया था कि उन्हें पता चला है कि दिल्ली की जनता पानी के लिए तरस रही है, टैंकर की सही व्यवस्था की जाए, सीवर की समस्या से निजात दिलाई जाए, उपराज्यपाल की मदद ली जाए, दिल्ली के मुख्य सचिव की मदद ली जाए, वगैरह वगैरह। यानी कि उस चिट्ठी के जरिए भी ये साबित करने की कोशिश की गई कि arvindkejriwal बहुत चिंतित है ED की कस्टडी में। हालांकि ये समस्या कोई नई समस्या नहीं है। arvindkejriwal जब ED ने गिरफ्तार किया था उन्हें, उस वक्त भी ये समस्या थी और आज भी ये समस्या है। पिछले 9 साल से ये समस्या ज्यों की त्यों बनी हुई है। एमसीडी पर अब आम आदमी पार्टी का कब्जा है, फिर भी ये समस्या बनी हुई है। तो इसमें नया कुछ नहीं था, लेकिन फिर भी इस चिट्ठी के जरिए ये दावा किया Atishi Marlena ने कि ये चिट्ठी arvindkejriwal ने ED की कस्टडी से लिखी है और दिल्ली की जनता की उनको बहुत चिंता है।
बहस उस दिन भी इस चिट्ठी को लेकर हुई थी कि arvindkejriwal कैसे ED की कस्टडी से चिट्ठी लिख सकते हैं, क्योंकि ED ने भी साफ किया था कि arvindkejriwal ने उनकी कस्टडी में रहकर ऐसी कोई चिट्ठी नहीं लिखी है, क्योंकि उनकी तरफ से ना arvindkejriwal को कोई टाइपराइटर दिया गया है, ना कोई कंप्यूटर दिया गया है, ना कोई लैपटॉप दिया गया है। तो ऐसे में एक प्रिंटेड चिट्ठी आदेश की तरह से arvindkejriwal कैसे जारी कर सकते हैं ED की कस्टडी से? उनका निजी सचिव भी उनसे आधे घंटे के लिए मिलता है, उनकी पत्नी को भी आधे घंटे की इजाजत दी गई है उनसे मिलने की, तो arvindkejriwal ने किस वक्त ये चिट्ठी लिखी? तो ऐसे में सवाल ये लग गया था कि क्या सच में ये चिट्ठी arvindkejriwal ने लिखी या फिर Atishi Marlena ने फर्जीवाड़ा किया, या फिर ये कहा जाए कि आम आदमी पार्टी के मंत्रियों ने चीफ मिनिस्टर कार्यालय पर कब्जा कर लिया है, arvindkejriwal के नाम पर आदेश निकाल रहे हैं, दिल्ली की जनता को बेवकूफ बना रहे हैं। अभी ये मामला चल ही रहा था कि मंगलवार को Saurabh Bhardwaj एक नई चिट्ठी लेकर आ गए। उनका कहना था कि अब arvindkejriwal ने एक और आदेश दिया है दिल्ली के स्वास्थ्य विभाग को। arvindkejriwal ने उस आदेश में लिखा है कि उन्हें पता चला है कि जो मोहल्ला क्लिनिक्स है, दिल्ली सरकार के अस्पताल है, वहां पर जो लोगों को मुफ्त में दवाइयां बांटी जाती हैं, मुफ्त में उनके लैब टेस्ट करवाए जाते हैं, उनमें कहीं ना कहीं बाधा आ रही है। तो उन्होंने Saurabh Bhardwaj को यह आदेश दिया है कि कृपया इस व्यवस्था को सुचारू किया जाए, इसके लिए उपराज्यपाल की मदद ली जाए, दिल्ली के मुख्य सचिव की मदद ली जाए, वगैरह वगैरह। यानी कि इस चिट्ठी के जरिए ये बताने की कोशिश की गई कि दिल्ली की स्वास्थ्य सेवाओं को लेकर arvindkejriwal बहुत चिंतित है। Atishi Marlena की चिट्ठी में यह बताया गया कि पानी की समस्या को लेकर arvindkejriwal बहुत चिंतित है। लेकिन यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि Saurabh Bhardwaj ने उस आदेश की कॉपी को मीडिया को नहीं दिखाया, सिर्फ मौखिक तौर पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बता दिया कि arvindkejriwal का आदेश आया है। अब सवाल यह है कि क्या सच में Saurabh Bhardwaj को arvindkejriwal का कोई आदेश आया है या उन्होंने बिल्कुल Atishi Marlena स्टाइल में फर्जीवाड़ा किया है, या उन्होंने भी arvindkejriwal का नाम लेकर खुद ही एक चिट्ठी जनरेट कर दी और कह दिया कि arvindkejriwal ने यह आदेश भेजा है और इस तरह से वो भी दिल्ली की जनता को बेवकूफ बना रहे हैं, सिर्फ इस मकसद से कि लोगों के बीच ये मैसेज आए कि arvindkejriwal भले ही ED की कस्टडी में है, भले ही करोड़ों के शराब घोटाले में फंस गए हैं, भले ही चौबीसों घंटे उनसे पूछताछ हो रही है, लेकिन फिर भी उन्हें दिल्ली की जनता की बहुत चिंता है। दिल्ली की जनता को अपना परिवार समझते हैं और उनका परिवार दिक्कत में आ जाए ये arvindkejriwal नहीं चाहते हैं। लेकिन इस फर्जीवाड़े का एक दूसरा पहलू है। जानकारी कहते हैं कि कानूनी तौर पर जब कोई भी मुख्यमंत्री ED या सीबीआई की हिरासत में होता है तो वो सीएम होने के नाते कोई भी ऑर्डर वहां से जारी नहीं कर सकता।
ED ने भी तो यही कहा था कि बिना परमिशन के, अदालत की परमिशन के बिना arvindkejriwal इस तरह का ऑर्डर जारी नहीं कर सकते। और ED ने तो उनको इस तरह की कोई फैसिलिटी भी नहीं दी है कि वो ऑर्डर जारी कर पाए, उन्हें तो कागज पेंसिल तक नहीं दिए गए हैं। तो फिर कैसे दावा कर रहे हैं Atishi Marlena और Saurabh Bhardwaj कि arvindkejriwal ED की हिरासत से उन्हें आदेश भेज रहे हैं? क्योंकि arvindkejriwal डायबिटीज के पेशेंट है, उनको घर का खाना दिया जाए, इसकी परमिशन भी राउज एवेन्यू कोर्ट से ली गई है। arvindkejriwal से उनकी पत्नी मिलने आएंगी आधा घंटा, उनका निजी सचिव मिलने आएगा आधा घंटा, उसकी परमिशन भी कोर्ट से ली गई है। और तो और जानकार तो ये भी कहते हैं कि अगर arvindkejriwal का वकील किसी डॉक्यूमेंट पर उनसे साइन भी करवाना चाहता है ED की कस्टडी में, तो उसके लिए भी उन्हें ED के अधिकारियों से परमिशन लेनी होगी। तो जब ED की टीम कह रही है कि उनसे कोई परमिशन ही नहीं ली गई है, तो फिर किस तरह से Atishi Marlena और Saurabh Bhardwaj दावा कर रहे हैं कि ये दोनों ऑर्डर arvindkejriwal ने ED की कस्टडी से जारी किए हैं? अब ये कहते हुए Atishi Marlena और Saurabh Bhardwaj खुद भी फंस रहे हैं और arvindkejriwal को भी फंसा रहे हैं, क्योंकि यहाँ ये समझना जरूरी है कि अगर ये साबित हो जाता है कि arvindkejriwal ने ED की कस्टडी में रहते हुए ये दोनों आदेश जारी किए और उस पर जो उनके दस्तखत होने की बात कही जा रही है वो बिल्कुल सही दस्तखत है, तो arvindkejriwal एक नई मुसीबत में फंस जाएंगे। उनके खिलाफ ED एक और केस दर्ज कर सकती है कि उन्होंने बिना अदालत की परमिशन के कैसे ये आदेश ED की कस्टडी से जारी किए। तो इस मामले में arvindkejriwal की दिक्कतें और बढ़ जाएंगी। एक तो पहले वो शराब घोटाले में फंसे हुए हैं, दूसरे में वो फर्जीवाड़े के चक्कर में फंस जाएंगे। और इसका एक और पहलू ये है कि अगर ये आदेश arvindkejriwal ने जारी नहीं किए, मान लीजिए ये आदेश फर्जी तरीके से Atishi Marlena और Saurabh Bhardwaj ने जारी किए हैं, उन्होंने जानबूझ के arvindkejriwal का नाम इस्तेमाल किया है, उन्होंने चीफ मिनिस्टर ऑफिस का बेजा इस्तेमाल किया है। ऐसे में ये दोनों जो ये साबित करने में लगे हुए हैं कि arvindkejriwal को दिल्ली की जनता का बहुत ख्याल है, इस नाते जो ये फर्जीवाड़ा कर रहे हैं, इसमें ये दोनों बुरे तरीके से फंस जाएंगे। इनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, इनके खिलाफ भी केस दर्ज हो सकता है कि ये एक संवैधानिक पद पर बैठे शख्स के दफ्तर का बेजा इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि इनकी एक्सेस सीएमओ तक हो ही नहीं सकती। arvindkejriwal जेल के अंदर है तो क्या उन्होंने Atishi Marlena और Saurabh Bhardwaj को कोई अथॉरिटी दी है कि वो उनके दफ्तर में जाकर इस तरह के ऑर्डर निकाल सके? और इस बारे में bjp ने उपराज्यपाल को एक चिट्ठी लिखी है, लिखित में शिकायत की है।
कि ये जो फर्जीवाड़ा किया जा रहा है Atishi Marlena और Saurabh Bhardwaj की तरफ से, इसका पता लगाया जाए, इसकी जांच पड़ताल की जाए। ये दोनों कैसे ये दावा कर सकते हैं कि arvindkejriwal ने ये आदेश ED की हिरासत से जारी किए हैं, जबकि ED कह रही है कि ऐसी कोई फैसिलिटी arvindkejriwal को नहीं दी गई है। तो ये फर्जीवाड़ा दरअसल कर कौन रहा है? क्योंकि गौर करने वाली बात यह है कि अगर arvindkejriwal ने इन आदेशों पर दस्तखत नहीं किए हैं और उनकी पार्टी के दो दो मंत्री ये दावा कर रहे हैं कि ये आदेश arvindkejriwal के दस्तखत के साथ ही ED की हिरासत से बाहर आए हैं, तो ये सारा मामला फ्रॉड की श्रेणी में आता है। इन दोनों के खिलाफ फ्रॉड का केस दर्ज होगा। मजेदार ये है कि arvindkejriwal जो बारह-बारह दिन तक विपश्यना पर चले जाते थे, कभी बेंगलुरु तो कभी पंजाब, और इस दौरान उन्होंने कभी कोई आदेश जारी नहीं किया। इस दौरान उन्होंने कभी भी दिल्ली की जनता की भलाई के लिए एक मैसेज तक नहीं भेजा, क्योंकि विपश्यना के बारे में तो कहा जाता है कि आदमी टोटली बाहर की दुनिया से कट ऑफ हो जाता है। तो arvindkejriwal ने तो हाल फिलहाल में ही सब कुछ किया था दिसंबर महीने में, जब ED का उनको तीसरा सम्मन मिला था तो वो विपश्यना पर चले गए थे और उस दौरान उन्होंने दिल्ली के किसी भी मंत्री को कोई आदेश जारी नहीं किया था। लेकिन पता नहीं ऐसा क्या हो गया है कि ED की कस्टडी में पिछले बहत्तर घंटे में वो एक चिट्ठी अपनी पत्नी को लिख चुके हैं और दो-दो सरकारी आदेश जारी कर चुके हैं। तो ऐसा क्या हो गया है arvindkejriwal को, ऐसा क्यों कर रहे हैं वो? उन्होंने तो एक भी मंत्रालय अपने पास नहीं रखा। अगर उनको दिल्ली की जनता की इतनी चिंता होती तो arvindkejriwal कई सारे मंत्रालय अपने पास रखते और हर रोज एक नया नोटिस तमाम विभागों को जारी करते, लेकिन arvindkejriwal ने ऐसा कभी नहीं किया, एक भी फाइल पर दस्तखत नहीं किए। लेकिन जब से ED की हिरासत में गए हैं तब से दो-दो नोट जारी कर रहे हैं, दो-दो आदेश भेज रहे हैं। और यहाँ पर एक चीज और समझने वाली है कि अगर arvindkejriwal ED की हिरासत में ये छोटे-मोटे कामों के लिए, दिल्ली में पानी की व्यवस्था ठीक नहीं है, सीवर खराब है, स्वास्थ्य विभाग में मोहल्ला क्लिनिकों में मुफ्त में दवाइयां नहीं मिल पा रही हैं, मुफ्त में टेस्ट नहीं हो पा रहे हैं, ये तो छोटी-मोटी समस्याएं हैं जो पिछले नौ साल से दिल्ली में चल रही हैं। बाहर रहते हुए arvindkejriwal ने कभी इनका संज्ञान नहीं लिया, लेकिन अंदर बैठकर वो इनको लेकर भी अपने मंत्रियों को दिशा निर्देश जारी कर रहे हैं, जैसे कि ये बहुत बड़ी समस्याएं हैं। तो एक तो वो अपने मंत्रियों को इनकैपेबल बता रहे हैं, उनकी क्षमता पर सवाल उठा रहे हैं कि वो इन समस्याओं से भी निपट नहीं सकते, और दूसरे वो ये उनकी ये हरकत ये भी साबित करती है कि अगर इन छोटी-छोटी समस्याओं के लिए arvindkejriwal आदेश जारी करते थे तो नई आबकारी पॉलिसी को लेकर क्या arvindkejriwal ने आदेश जारी नहीं किया होगा? अगर इन समस्याओं के लिए arvindkejriwal बहत्तर घंटे में दो-दो आदेश जारी कर चुके हैं ED की कस्टडी से, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि नई आबकारी पॉलिसी में जो इतने बड़े पैमाने पर बदलाव किया गया, साउथ की लॉबी को फायदा पहुंचाने के लिए आबकारी पॉलिसी में बहुत सारी नई चीजें जोड़ी गई, ये सब कुछ हुआ और arvindkejriwal को पता ही नहीं है।
तब कैसे कह सकते हैं arvindkejriwal कि उन्हें नई आबकारी पॉलिसी में किए गए बदलाव के बारे में जानकारी नहीं है, जबकि वो इन बिजली पानी की छोटी-छोटी समस्याओं के लिए अपने मंत्रियों पर भरोसा नहीं कर रहे हैं? तो उन्होंने कैसे नई आबकारी पॉलिसी के लिए उस वक्त के डिप्टी सीएम manish sisodia पर भरोसा कर लिया? कैसे उन्होंने मान लिया कि नई आबकारी पॉलिसी में जो जो बदलाव arvindkejriwal करेंगे वो बिल्कुल ठीक होंगे? उन्होंने एक बार भी जानने की कोशिश नहीं की कि नई आबकारी पॉलिसी में है क्या। वो यही कहते आ रहे हैं ना कि उन्होंने तो साइन ही नहीं किए, उनको पता ही नहीं कि नई आबकारी पॉलिसी में क्या कुछ किया गया है, सारा काम तो सिसोदिया ने किया। क्या ऐसा हो सकता है कि एक शख्स ED की कस्टडी से दो-दो आदेश जारी करता है, पानी को लेकर, सीवर को लेकर, मुफ्त में दवाइयां मोहल्ला क्लिनिक में मिल रही हैं या नहीं, दिल्ली के अस्पतालों में क्या हाल है, इसको लेकर, और वो सीएम नई आबकारी पॉलिसी को लेकर एक बार भी कोई आदेश जारी नहीं करता है, ऊपर से सुपरविजन भी नहीं करता है उस आबकारी पॉलिसी को लेकर। क्या ये बात किसी के गले उतरती है? तो एक तरह से arvindkejriwal इस मामले में भी फंस गए हैं। अब तो ED उनसे पूछ सकता है कि जब ये जो आपके मंत्री बाहर बैठकर फर्जीवाड़ा कर रहे हैं कि arvindkejriwal ने दस्तखत करके आदेश ED की कस्टडी से उन्हें भेजा, तो फिर क्यों ना ये माना जाए कि नई आबकारी पॉलिसी को लेकर भी फर्जीवाड़ा किया गया। वो जो कैबिनेट नोट गायब बताया जा रहा है उसको लेकर भी तो फर्जीवाड़ा किया गया। जो लीगल एक्सपर्ट की टीम थी जिसने ये कहा था कि नई आबकारी पॉलिसी की जरूरत नहीं है, पुरानी आबकारी पॉलिसी में सब कुछ है, तो उसके बावजूद नई आबकारी पॉलिसी लेकर आई केजरीवाल सरकार, और फिर वो कैबिनेट नोट जिसमें लीगल एक्सपर्ट्स के ये सारे कमेंट थे उसे गायब कर दिया गया। तो क्यों ना माना जाए कि नई आबकारी पॉलिसी को लाने के लिए भी बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा किया गया, जबकि अब arvindkejriwal ED की कस्टडी में उनके दो-दो मंत्री उनके नाम पर फर्जीवाड़ा कर रहे हैं कि arvindkejriwal ने चिट्ठियां लिखी हैं। तो दोनों सूरतों में अगर arvindkejriwal ने ED की कस्टडी में रहकर ऐसे आदेश जारी किए अपने दस्तखत के साथ, तो भी arvindkejriwal फंसेंगे, और अगर arvindkejriwal ने दस्तखत नहीं किए और उनके मंत्रियों ने फर्जीवाड़ा करके ये झूठ फैलाने की कोशिश की कि arvindkejriwal ने दस्तखत करके ये आदेश जारी किए हैं और खुद ब खुद दस्तखत किए, सीएमओ ऑफिस का बेजा इस्तेमाल किया, तो ये दोनों भी फंसेंगे। यानी कि आम आदमी पार्टी के बारे में जो कहा जाता है कि फर्जीवाड़ा करती है हर मामले में, उस पर एक बार फिर मोहर लग जाती है। दोनों सूरतों में arvindkejriwal का नपना तय है, उनके मंत्रियों का नपना तय है। अब जब लिखित में शिकायत की गई है bjp की तरफ से उपराज्यपाल को, तो देखना दिलचस्प होगा कि उपराज्यपाल इस मामले की जांच पड़ताल कैसे करवाते हैं। वैसे ED तो जांच पड़ताल करवा रही है, क्योंकि ED इस बात पर कायम है कि arvindkejriwal ने उनकी कस्टडी में रहते हुए किसी भी कागज पर कोई दस्तखत नहीं किए हैं, कोई भी आदेश जारी नहीं किया है।
क्योंकि उन्हें कोई कंप्यूटर, लैपटॉप या टाइपराइटर नहीं दिया गया है, तो वो ऐसा आदेश जारी नहीं कर सकते। तो फिर फर्जीवाड़ा कौन कर रहा है? Atishi Marlena और Saurabh Bhardwaj. तो आप मान कर चलिए कि इन दोनों का इस मामले में फंसना तय है। और आज जो दिल्ली विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया गया है, जिसमें कहा जा रहा है कि Saurabh Bhardwaj उसे संबोधित करेंगे, साथ ही साथ मुख्य सचिव वहां पर रहेंगे, जिन्हें कहा गया है कि मोहल्ला क्लिनिक में दवाइयां ठीक से मुफ्त में मिल रही हैं या नहीं, टेस्ट मुफ्त में हो रहे हैं लोगों के या नहीं, इसका पूरा ब्यौरा लेकर वो विधानसभा में हाजिर हों और आगे इस तरह की दिक्कतें ना हो, इसको इंश्योर करें। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि आज दिल्ली विधानसभा में होता क्या है, क्योंकि bjp ने भी विधानसभा के अध्यक्ष को नोटिस दिया है और ये नोटिस इस बात को लेकर है कि दिल्ली की सरकार पर संवैधानिक खतरा मंडरा रहा है। ऐसे में दिल्ली की सरकार है भी या नहीं? बहत्तर घंटे हो गए arvindkejriwal को ED की कस्टडी में, अभी तक उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया है, तो बिना सीएम के सरकार चल कैसे रही है? और bjp का तो ये भी कहना है कि ED की कस्टडी में या जेल में रहकर सिर्फ गिरोह चलाए जाते हैं, सरकारें नहीं। और अगर सरकार चलानी है तो arvindkejriwal को स्पेशल परमिशन लेनी पड़ेगी कोर्ट से, क्योंकि संविधान में इस तरह का कोई प्रावधान नहीं है कि कोई सीएम कस्टडी में रहकर, जेल में रहकर सरकार चला सके, क्योंकि संविधान बनाने वालों ने ये तो कभी सोचा ही नहीं था कि एक ऐसा दौर भी आ सकता है कि सीएम की कुर्सी पर बैठा शख्स जो संविधान की शपथ लेकर उस कुर्सी पर बैठा है, वो नैतिकता का पाठ भूल जाएगा। वो ये तक भूल जाएगा कि अगर उसे किसी भ्रष्टाचार के मामले में गिरफ्तार किया जाता है तो उसे इस्तीफा भी देना है। अरविंद kejriwal ने यही तो किया है, वरना जयललिता, लालू प्रसाद यादव, हेमंत सोरेन, ये वो लोग हैं जो सीएम की कुर्सी पर रहते हुए इन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे, जांच एजेंसियों ने इन्हें गिरफ्तार किया, उससे पहले इन्होंने इस्तीफा दिया नैतिकता के नाते। यही परंपरा रही है भारतीय राजनीति की। लेकिन arvindkejriwal तो खुद कहते थे कि वो अराजक है, एनार्किस्ट है, तो फिर वो यही अराजकता फैला रहे हैं। खुद ED की कस्टडी में बैठे हुए हैं, लगातार उनसे ग्रिलिंग हो रही है, सवाल जवाब पूछे जा रहे हैं और उनके दो दो मंत्री बाहर बैठकर फर्जीवाड़ा कर रहे हैं। ऐसे में ED की टीम इस बात की जांच पड़ताल करवा रही है कि कैसे arvindkejriwal ने उनकी कस्टडी में रहते हुए दो दो आदेश जारी किए। और दूसरी तरफ bjp की शिकायत के बाद एलजी वीके सक्सेना भी इस बात की जांच पड़ताल करवा रहे हैं कि क्या सच में जो चिट्ठियां Atishi Marlena दिखा रही हैं, जो Saurabh Bhardwaj दिखा रहे हैं, वो arvindkejriwal ने लिखी है या नहीं। तो किसने फर्जीवाड़ा किया है, इसका पर्दाफाश हो जाएगा ED की जांच रिपोर्ट के साथ साथ और एलजी जब जांच पड़ताल करवाएंगे उस रिपोर्ट के साथ। और दोनों मामलों में arvindkejriwal और उनके इन दो मंत्रियों का फंसना तय है। तो देखना होगा कि आज दिल्ली विधानसभा में क्या हंगामा होता है। जो नोटिस bjp की तरफ से दिया गया है कि दिल्ली की सरकार पर संवैधानिक खतरा है, उस मामले पर भी क्या दिल्ली विधानसभा में बहस होती है या नहीं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे चैनल को अपना पूरा समर्थन दें। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, भारत माता की जय हो, वंदे मातरम और जय श्री राम।